एपिसोड टू की स्टार्टिंग में हमें थोड़ा सा पास्ट के सीन को दिखाया जाता है, जहाँ पर कि पहली बार तोआचन अर्थ पर आती है और वो बड़े बड़े बिल्डिंग्स, इतना ज्यादा लाइट्स, यहाँ तक कि ट्रेन, ये सब कुछ देखकर वो कुछ ज्यादा ही शॉक्ड होती है। वही दूसरी तरफ ट्रेन के अंदर भी लोग भी तोआ को देखकर शॉक्ड हो जाते हैं, जिसके बाद वो उड़कर एक बहुत ही बड़े बिल्डिंग के छत पर जाकर बैठ जाती है और बोलती है, यहाँ पर तो काफी ज्यादा लाइट्स है, लेकिन मैं इंसानों के साथ अभी कॉन्टेक्ट कैसे करूँ। मैंने एक बुक तो पढ़ा था जिसमें लिखा हुआ था कि मैं अपने पंखों को फैला दूं और सभी को अपना इंट्रोडक्शन दूं कि मैं एक एंजल हूं, और दूसरा रूल लिखा हुआ था कि मैं अपने पंखों को हाइड कर लूं और फिर इंसानों के साथ ही जाकर घुल मिल जाऊं। लेकिन मैं समझ नहीं पा रही हूं कि आखिरकार मैं कौन सा रूल चूज करूं। मुझे उनके साथ एक फ्रेंडली रिलेशनशिप करना चाहिए, इसलिए मुझे पहले उन लोगों को जानना पड़ेगा। जिसके बाद वो जैसे नीचे देखती है तो सभी इंसान तो बस चले ही जा रहे थे। तो वह बोलती है, इन लोगों को देखकर लगता है एक काफी बिजी है, और तभी उसको नींद आने लगती है। फिर वो उड़कर कहीं पर जाने लगती है और बोलती है, मुझे पहले थोड़ा सा सो लेना चाहिए। फिर वो उड़ते हुए तो किसी और ही जगह पर पहुंच जाती है और अभी तक उसको अपना सोने का जगह नहीं मिलता और उसको तो काफी ज्यादा नींद आती है और वो बोलती है, मुझे फिर से घर वापस जाना चाहिए। लेकिन तभी वो रियलाइज कर पाती है कि वो तो वापस और घर नहीं जा सकती। ठीक तभी उसको वही बड़ा सा apartment दिखता है, जो देखकर वो उस apartment को एक बहुत ही बड़ा मैंशन समझती है। इसके बाद वो एक कमरे के बालकनी में आकर बैठ जाती है और बोलती है, लगता नहीं है कि इस रूम में कोई भी रह रहा होगा। कल सुबह मैं अपना काम फिर से जारी रखूंगा, फिलहाल के लिए मैं यहीं पर ही सो जाती हूँ। प्रेजेंट में तोआ तो खाना बना रही थी और ये सब कुछ घटना शिंतारो को बता रही थी कि मैं ऐसे तुम्हारे बालकनी में आकर पहुंची, और उसकी ये पूरी कहानी सुनने के बाद तो शिंतारो भी काफी ज्यादा हैरान होता है। और तभी तोआ का खाना बनाना भी रेडी हो जाता है, जिसके बाद वो सर्व करती है। शिंतारो भी काफी ज्यादा खुश होता है। तोआ बोलती है, क्या मैं अपने हाथों से तुम्हें खिला दूं? शिंतारो शर्मा जाता है और बोलता है, उसकी कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद तो शिंतारो को तोआ का बनाया गया खाना काफी ज्यादा पसंद आता है, क्योंकि वो काफी ज्यादा डिलीशियस था। शिंतारो बोलता है, आखिरकार इतना टेस्टी खाना बनाना तुम कहाँ से सीखी? तोआ बोलती है, मैं अर्थ पे आने से पहले एक बुक पढ़ी थी और उसी से मैंने कुकिंग सीखा। दूसरी तरफ शिंतारो को तो वो खाना कुछ ज्यादा ही पसंद आता है और अपने मन में बोलता है, मैंने आज तक इतना ज्यादा डिलीशियस खाना कभी भी नहीं खाया था। मुझे तो ये भी पता नहीं था कि घर पर बनाया गया खाना इतना ज्यादा टेस्टी होता है। तोआ चैन काफी ज्यादा क्यूट है और अच्छी कुक भी कर लेती है। वो एक बहुत ही अच्छी एंजल है। क्या मैं इतना सब कुछ अच्छा चीज डिजर्व भी करता हूँ? फिर शिंतारो बोलता है, तोआ चैन क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकता हूँ? तो वह बोलती है, आपने मेरे लिए पहले ही बहुत कुछ कर दिया है, आपको और किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। लेकिन एक बात है, डिनर खत्म होने के बाद मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ। उसकी ये बातें सुनकर तो शिंतारो समझ नहीं पाता कि आखिरकार वो कहना क्या चाहती है। और इसके अगले पल शिंतारो तोआ को नहाने का जगह दिखाता है, क्योंकि तोआ नहाना चाहती थी, इस वजह से शिंतारो बाथटब में कैसा नहाना है वो भी तोआ को दिखा देती है। फिर शिंतारो बाथरूम के बाहर आकर बहुत ही ज्यादा ब्लश कर रहा था और अपने मन में बोलता है, मेरे बाथरूम में एक Cute Angel नहा रही है और वो तो तोरा को नहाते हुए इमेजिन करके काफी ज्यादा अजीब हरकतें करता है और बोलता है, नहीं नहीं, मुझे सब कुछ नहीं सोचना चाहिए, मैं जाकर टीवी देखता हूँ। जिसके बाद तो वो सीधा जाकर टीवी देखने लगता है, लेकिन वो फिर भी कंसंट्रेट नहीं कर पाता और वो तो बार बार बस तुआचन को नहाते हुए ही इमेजिन करने लगता है और बोलता है, मैं और ये नहीं ले पा रहा हूँ, एक लड़की जो कि मेरे ही कमरे में रह रही है और मेरे बाथरूम में नहा रही है, ये तो मेरे लिए कुछ ज्यादा ही हो गया। शायद मुझे थोड़ी देर पढ़ाई करना चाहिए क्योंकि कल तो मेरा क्विज एग्जाम है। जिसके बाद तो वो पढ़ने लगता है और इस बार वो पढ़ाई में अच्छे तरीके से फोकस भी कर पाता है। और फिर कुछ देर बाद उसको थोड़ा सा टॉयलेट लगता है और वो बाथरूम में चला जाता है टॉयलेट करने के लिए, लेकिन उसके अंदर तो तुआचन कपड़े बदल रही थी और वो दोनों ही एक दूसरे को देखकर शर्मा जाते हैं। शिनतारो बोलता है, मुझे माफ कर देना, मैं तो भूल ही गया था कि तुम बाथरूम के अंदर हो। तुआचन बोलती है, अरे कोई बात नहीं। फिर शिनतारो तो गुस्सा करने लगता है क्योंकि उसका बाथ टब और टॉयलेट एक ही कमरे के अंदर है। अब अगले ही पल शिनतारो तो बाथ टब में नहाने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर तो तुआचन आ जाती है और बोलती है, क्या मैं आपके लिए पीठ को घस दूं? उसको देखकर शिनतारो शर्माने लगता है और बोलता है, तुम्हें यह करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फिर रात को वो दोनों एक ही बेड पर सोने लगते हैं। तुआचन तो बहुत ही आराम से सो भी गई थी, लेकिन शिनतारो को तो नींद ही नहीं आता और वो बोलता है, मुझे जल्दी से एक अलग बेड खरीदना पड़ेगा वरना ऐसे तो मैं सो ही नहीं पाऊंगा। अब अगले दिन सुबह उसकी हालत तो पूरी तरीके से खराब होता है, वो तो ढंग से सोया भी नहीं था और फिर वो पाँच बजे ही उठ जाता है। फिर वो जैसे ही बाथरूम करने के लिए बाथरूम खोलता है तो उसके अंदर तो तुआचन कपड़े बदल रही थी और वो दोनों ही एक दूसरे को देखकर शर्मा जाते हैं। शिनतारो बोलता है, मुझे माफ कर देना, मैं तो भूल ही गया था कि तुम अंदर हो। तो वह बोलती है, मुझे माफ कर देना, मैंने तो आपको बिना बताए अंदर चली आई। और फिर वो दोनों तो ऐसे ही एक दूसरे से माफी मांगे जा रहे थे। और इसके अगले ही पल ही शिनतारो ब्रश करने लगता है और अपने मन में बोलता है, ऐसा ही चलता रहा तो हम दोनों का रिलेशनशिप और अच्छा नहीं रहेगा, मुझे जल्दी से इस बाथरूम का कुछ करना पड़ेगा। और ये बोलते हुए तो वो टॉयलेट सीट पर टॉयलेट करना लगता है। ठीक तभी वहाँ पर तुआचन आ जाती है और बोलती है, मैं ब्रश कर रही हूँ। और फिर से वो दोनों एक दूसरे को देखकर शर्माने लगते हैं और एक दूसरे से फिर से माफी मांगने लगते हैं। Then अगले सीन में वो दोनों ब्रेकफास्ट करने लगते हैं और शिनतारो अपने मन में बोलता है, दो दिनों से मैं ढंग से नहीं सो पा रहा हूँ, मुझे जल्दी से कुछ करना पड़ेगा। फिर वो ब्रेकफास्ट करने लगता है और वो फिर से वो खाना उसको काफी ज्यादा पसंद आता है और इतना ज्यादा टेस्टी खाना खिलाने के वजह से शिनतारो तो तुआ को thank you भी करता है। लेकिन तभी उसको याद आता है वो तो स्कूल के लिए लेट हो जाएगा। तो वह बोलती है, शिनतारो समा क्या आप एक स्टूडेंट हो? शिनतारो बोलता है कि हाँ, मैं एक हाई स्कूल का फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ और मैं अभी रेडी हूँ स्कूल जाने के लिए। जो सुनकर तो बोलती है, मैं भी जल्दी से रेडी हो जाती हूँ। शिनतारो चौंक कर बोलता है, तुम्हें मेरे साथ आने की कोई जरूरत नहीं है वरना लोग तो शॉक्ड हो जाएंगे। तो वह बोलती है, ऐसा नहीं हो सकता, अगर मैं आपके साथ नहीं आई तो मैं आपको खुश नहीं कर सकती।
मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ शिंतारो समा। उसका ऐसा चेहरा देखकर तो शिंतारो थोड़ा सा शर्मा जाता है, लेकिन वो बोलता है मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हें नहीं ले जा सकता। तो वह बोलती है क्यों ना आप आज का दिन छुट्टी ले लो। शिंतारो बोलता है ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि एक स्टूडेंट की ड्यूटी होती है कि वो स्कूल जाए और स्कूल जाना मेरा एक ड्यूटी है। ये सुनने के बाद तो वह समझ जाती है और बोलती है ठीक है आप जा सकते हो। जिसके बाद शिंतारो बोलता है मैंने टेबल पर कुछ पैसे रख दिए हैं, अगर तुम्हें जरूरत हो तो तुम यूज कर सकती हो, लेकिन मुझे लगता है अच्छा होगा कि तुम घर पर ही रहो, मैं शाम तक वापस आ जाऊंगा, तब तक तुम टीवी देख लो या फिर रिलैक्स कर लो। तो वह थोड़ा सा उदास होती है लेकिन वो बोलती है आप अच्छी तरीके से जाना। फिर हम देख पाते हैं शिंतारो अपने मन में बोल रहा था मुझे उसके लिए बुरा लग रहा है लेकिन मैं उसको अपने साथ स्कूल तो नहीं ला सकता। खैर छोड़ो, लेकिन अभी मुझे बहुत ही ज्यादा नींद आ रहा है, नींद की वजह से तो मुझे उल्टी उल्टी भी फील हो रही है। ठीक तभी उसका ही एक दोस्त पीठ पर मारकर उसको गुड मॉर्निंग करता है। शिंतारो गुस्सा होकर बोलता है तुम्हें क्या कर रहे हो? और तभी पीछे से और एक लड़की आती है और बोलती है सुइची आखिरकार तुमने ऐसा क्यों किया? शिंतारो कहीं तुम्हें चोट तो नहीं लगा? शिंतारो बोलता है सुत्सुमी-सान मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, तुम्हारा गुड मॉर्निंग। जिसके बाद तो वो दोनों ही शिंतारो के चेहरे को देखकर बोलता है तुम्हें देखकर लगता है कि तुम्हारा तबीयत खराब है, क्या तुम्हें कोई घोष ने तो पकड़ नहीं लिया? फिर शिंतारो बोलता है असल में मैं ढंग से नहीं सो पा रहा हूँ। सुत्सुमी बोलती है तुम्हें नहीं लगता कि आज तुम्हें स्कूल छुट्टी कर लेना चाहिए? शिंतारो बोलता है कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सुत्सुमी बोलती है लेकिन मुझे तुम्हारे लिए चिंता होती है क्योंकि तुम अकेले रहते हो। सुइची बोलता है सुत्सुमी तुम शिंतारो को लेकर कुछ ज्यादा ही नाइस हो रहे हो। सुत्सुमी थोड़ा सा शर्मा कर बोलती है एक नॉर्मल फ्रेंड होने के नाते ऐसा मैं कर सकती हूँ। सुइची बोलता है तो फिर तुम्हें तो मेरे साथ भी थोड़ा सा नाइस बिहेव करना चाहिए। जिसके बाद तो सुइची और सुत्सुमी के बीच में थोड़ा सा झगड़ा जैसा हो जाता है। उन दोनों को ऐसे देखकर शिंतारो बोलता है तुम दोनों को देखकर ऐसा लगता है कि तुम दोनों ही कोई कॉमेडिक मैरिड कपल हो। ये सुनकर तो सुत्सुमी गुस्सा हो जाती है और बोलती है शिंतारो ऐसा कभी भी नहीं बोलना, मैं ये दोबारा नहीं सुनना चाहती। दूसरी तरफ तोआ चैन तो घर की सभी काम करती है, सब कुछ साफ कर देती है और सारा काम खत्म करने के बाद तो वो थोड़ा सा रिलैक्स करती है और बोलती है शिंतारो समा शायद अब पढ़ रहे होंगे, लेकिन मैं काफी ज्यादा खुश हूँ क्योंकि उन्होंने आज अच्छी तरीके से खाना खाया। काश वो जल्दी घर वापस आए। एक मिनट रुको, वो तो शाम को वापस आएंगे, मतलब कि वो लंच में क्या खाएंगे? भूख के कारण तो उसकी हालत खराब हो सकती है और ये सोचकर तो वो थोड़ा सा डर जाती है। दूसरी तरफ लंच टाइम में तो सभी खाना खाने लगते हैं और शिंतारो बस एक जूस ही पीता है, जो देखकर सुत्सुमी बोलती है क्या तुम सिर्फ जूस ही पियोगे? तुम तो खाना भी नहीं बना सकते क्योंकि तुम अकेले रहते हो। मुझे तो तुम्हारे लिए काफी ज्यादा चिंता हो रही है, तुम तो हमेशा ब्रेड ही खाते हो, इससे तो तुम्हें अच्छे तरीके से न्यूट्रिशन भी नहीं मिल पाता होगा। शिंतारो हंसकर बोलता है तुम्हें इतना ज्यादा चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं कभी कभार अच्छा खाना घर पर बनाया खाना खा लेता हूँ। ठीक तभी सुत्सुमी तो बहुत ही ज्यादा शर्माने लगती है और बहुत ही ज्यादा शर्माते हुए वो बोलती है मैं काफी दिनों से सोच रही हूँ कि मैं तुम्हारे लिए भी लंच बनाकर लेकर आऊँ। शिंतारो चौंक कर बोलता है सुत्सुमी क्या तुम अपना लंच खुद बनाती हो? तुम तो काफी ज्यादा अमेजिंग हो।
सुत्सुमी बोलती है, एक फ्रेंड होने के नाते मैं तुम्हारे भी लंच बनाकर लेकर आ सकती हूँ, ये मेरे लिए कुछ ज्यादा बड़ा काम नहीं होगा। तभी सुइची खुश होकर बोलता है, तो फिर सुत्सुमी तुम मेरे लिए लंच बनाकर लेकर आओ। सुत्सुमी गुस्सा हो जाती है और बोलती है, मैं तुम्हारे लिए नहीं बनाकर लेकर आ सकती। जिसके बाद तो वो दोनों फिर से झगड़ने लगते हैं और उन दोनों को ऐसा देखकर शिंतारो हंसता है। तभी वो विंडो के बाहर तोआ को देखकर काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाता है। उसकी ऐसा हरकतें देखकर सुत्सुमी बोलती है, क्या हुआ? शिंतारो बोलता है, कुछ भी नहीं। और फिर वो धीरे से बोलता है, तोआ रूफ पर जाओ, रूफ पर जाओ, मैं वहीं पर आता हूँ। फिर वो जल्दी से भाग कर छत पर जाने लग जाता है, जो देखकर सुइची बोलता है, लगता है वो किसी लड़की से मिलने जा रहा है। ये सुनकर सुत्सुमी इतना ज्यादा गुस्सा हो जाती है कि वो तो सुइची के सर पर एकदम आलू बना देती है। दूसरी तरफ तोआ को छत पर जाते हुए देखकर कुछ स्टूडेंट को लगता है कि वो सभी सपना देख रहे हैं या हेलुसिनेट कर रहे हैं। इसके बाद तो शिंतारो जल्दबाजी से छत पर जाने लगता है, जो देखकर तो एक लड़की शॉक्ड होकर बस उसी की तरफ ही देखे जा रही थी। फिर शिंतारो तो काफी ज्यादा निराश हो जाता है और बोलता है, मैंने तुमसे कहा था कि तुम यहाँ पर मत आना और तुम्हारे पंखों को तो शायद सभी ने देख भी लिया होगा। शिंतारो तो चिंता करने लगता है कि अब सभी जगह बस तुआचन की बातें होगी, सब जगह पर उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी हो सकता है। ये सब कुछ सोचकर वो परेशान हो रहा था। उसको ऐसा देखकर तुआचन उदास हो जाती है और बोलती है, मुझे माफ कर देना, मैंने आपका प्रॉब्लम बढ़ा दिया, मुझे लगा था कि आप भूखे हो, जिस वजह से मैं आपके लिए लंच बनाकर लेकर आई हूँ, आप इसको खा लेना। फिर वो वहाँ से जाने लग जाती है, लेकिन तभी शिंतारो उसको रोकता है और बोलता है, मैं खुश हूँ कि तुम मेरे लिए लंच लेकर आई हो, तो चलो इसको एक साथ खाते हैं। सुनने के बाद तो तुआचन खुश हो जाती है, जिसके बाद वो दोनों एक साथ लंच करने लगते हैं और हमेशा की तरह तुआचन के हाथ से बनाया गया खाना तो शिंतारो को काफी ज्यादा पसंद आता है। दूसरी तरफ क्लास में टीचर आते हैं और बोलते हैं, कुछ सामान को मुझे ऑफिस रूम जाने के लिए मदद करो। और इसके अगले पल ही हम सुत्सुमी को देख पाते हैं जो कि टीचर की मदद कर रही थी और वो तो शिंतारो के बारे में सोचकर काफी ज्यादा ब्लश कर रही थी। तभी हम उसके एक पास्ट के सीन को देख पाते हैं जहाँ पर बचपन में वो अपने रिलेटिव के घर पर घूमने आने के बाद एक जगह पर खो गई थी और वो बहुत ही ज्यादा डरी हुई थी। लेकिन तभी वहाँ पर एंट्री होती है शिंतारो का और वो सुत्सुमी को चुप कराता है और उसको उसका घर ढूंढने के लिए भी मदद करता है। सुत्सुमी काफी ज्यादा खुश होती है और तभी से सुत्सुमी को तो शिंतारो के ऊपर क्रश था। इसके बाद तो वो नौ साल उसको और नहीं देख पाई, लेकिन नौ साल बाद अचानक से हाई स्कूल के एडमिशन के वक्त सुइची और सुत्सुमी तो एक ही क्लास में आ जाते हैं और सुइची इतना ज्यादा खुश होता है कि वो तो एक बंदे को अपना दोस्त भी बना लेता है, वो भी तुरंत। और वो बंदा भी उन्हीं के क्लास में होता है और वो बंदा कोई और नहीं बल्कि तोकुमित्सु शिंतारो था। और नौ साल बाद उसको अपने सामने देखकर तो सुत्सुमी काफी ज्यादा ब्लश करने लगती है। प्रेजेंट में सुत्सुमी हमें बताती है कि मुझे लगता है कि हम दोनों को फेट नहीं मिलाया है, लेकिन अभी तक मैंने शिंतारो को मेरे बचपन की बात को नहीं बताया। लेकिन तभी वो खिड़की से शिंतारो को देख पाती है जो कि कुछ सस्पिशियस सा बिहेव कर रहा था। और तभी वहाँ पर तो तुआचन भी आ जाती है और शिंतारो तो तुआचन को छुप छुप कर घर पर भेजने की कोशिश कर रहा था। उन दोनों को ऐसा देखकर सुत्सुमी कुछ भी समझ नहीं पाती और बहुत ज्यादा कंफ्यूज होती है।
दूसरी तरफ शिंतारो बोलता है सीधा घर पर जाना और किसी भी स्ट्रेंजर से बात नहीं करना। तो वाचन तो शिंतारो को पकड़कर बोलती है प्लीज आप घर जल्दी आइएगा। उसको ऐसा देखकर तो शिंतारो ब्लश करने लगता है और बोलता है ठीक है। वही उन दोनों की इतना ज्यादा क्लोज देखकर तो सुत्सुमी का मानो पैरों तले जमीन खिसक जाता है, जिसके बाद तो तुआचन अपने पंखे निकल कर वहां से जाने लग जाती है। शिंतारो उसको रोकने की तो कोशिश करता है। दूसरी तरफ सुत्सुमी तो ये सब कुछ देखकर मानो दंगी हो जाती है और इसी के साथ भी हमारा एपिसोड टू भी खत्म होता है। तो दोस्तों जितना ज्यादा लाइक और जितना ज्यादा कमेंट इस वीडियो में होगा नेक्स्ट एपिसोड उतना ही जल्दी आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।